हाई फ्रेंड्स मेरा नाम राज और आप देख रहे है टेक वाइट आज हम अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे इंटेल SSD हार ड्राइब का यह इंटेल की सॉलिस्ट्रेड ड्राइब है और जो इसकी कैपेसिटी है वह 120 GB मैं आपको एक बार बॉक्स ओपन करके दिखा जेता हूं कि क्या क्या मिलता है आपको बॉक्स के अंदर यह आपकी में हार ड्राइब है यह हार ड्राइब आप अपने लैप्टॉप और डेक्स्टॉप दोनों के सांथ यूज कर सकते हैं और इसके सांथ जो आती हैं वह आपके लिए हैल्फुल है अगर आप इस हार ड्राइब को अपने डेक्स्टॉप में यूज करेंगे तो अगर आप यहार ड्राइब लैप्टॉप में यूज कर रहे हैं तो आपको इन सब चीजों की ज़रुवत नहीं पढ़ने वाली है मैं आ इसके बाद एक साड़ा केबल भी है इसके सांथ यह अगर आप इसको नियूज करेंगे तो यह सब चीजे हैल्फुल रहें गया अपके लिए और एक केसिंग भी मिलता है आपको इसके सांथ अधक्स्टॉप में यूज करने के लिए मैं आपको मेन अच्छ ड्राइव कि बैकसाइट से दिखा देता हूं मैं आपको बैकसाइट में सारे इन्फोर्मेशन है इसकी सीरियल नंबर मॉडल नंबर जितनी भी कैपेसिटी इसकी सब मैंशन है इसकी पीछे अगर आपने यूज करी इससे पहले तो आपको मालूम होगा कि यह एक नॉर्मल साटा हाट राइब से टैन टाइम फास्टर होती है और आजकर लोग एससेटी हाट ड्राइब को ही लेना प्रफर करते हैं मैं आपको एक सैंपल दिखा जिता हूं मेरे पास एक साटा हाट ड्राइब पड़ी है यह देखे लुक वाइस तो दोनों सेम लगती है पर जो स्पीड है वो एससेटी हाट ड्राइब की काफी जादा है साटा हाट ड्राइब से इसलिए आजकल जो भी लैप्टॉप और डेक्स्टॉप यूज होते हैं जाद तर लोग एससेटी हाट ड्राइब को ही लेना पसंद करते हैं क्योंकि यह काफी जादा फास्ट होती है एक नॉर्मल साटा हाट ड्राइब से